तो भाई अस्सालाम वालीकूम वेलकम बेक तू माईनी वुलाग तो भाई कैसे हैं आज सब उमीदे खेर खेरियत से होंगे ठीक ठाक होंगे फिट पार्ट होंगे तो भाई गंदगी जो है बहुत दाद हो चुकिए गर के अंदर और आज जो है आपका भाई करेगा हाउस क् यानि ये बिल्कुल साफ सुत्रा घर अभी सुबही सुबह के टाइम है नाचता वगएरा कर लिया है और बच्चों को छोड़के आज चुका हूं इस्पूल और अब जो है हम करेंगे अपने घर की आज सफाई तो पहले मैं आप लोगों को दिखा दूँ कर देखें कितने तो पंखा पंखा जो एन आप लोग देख सकते है कितना ज्यादा गंदा हो रहा है कि देंगे का इस पशलंगात की आई कई रिखने लेगा आज हम अपना पंखा बगएरा वी साफ करेंगे और यह वाला कमरा बीड़के थिदू आद करेगे dummy से सबस्स Yep ृत्म से पहले। और करते हैं पंखा साफ तो यह आगे हमारा कपड़ा ठीक है और सबसे पहले करेंगे हम यह पंखा साफ तो भई यह पंखा जो बहुत ज्यादा नीचे है मुझे इस्टूल वगर्रा की जरूरत नहीं है तो मैं जो है फटावट से साफ कर लेता हूं यह वाला पंखा तो देखें गाइस आप यह ही किती मट्टी हो लिए इसके अंदर आप लोगों से पंखा वगर्रा जो है देखें आप लोग कैसा नीट अंड क्लीन कर दिया आप क्या भाईन है पर यह थोड़ा सा कोना है यह जो ना गीले है थैदैने की कपड़े से में अगा से साफ होगा तो पंखा जो है इसके इसके ऊपर से भी जो है वह सफाई बगरा कर लिए हμन हमने थोड़ी सी मत्ती हमें कैमेरे में नदर आई आईयिये है तो भई अब बारी आती है जला सаф करने की फटा फटा और वटासे हैं जस्यणीक्तार ओठाते हैं जाली साफ है है सबसे पहले कमरे के जला सबर्ट करें तो अगर सकते है किपनी स्यादा अग desert कररने आप लोग भी जो है वो घर की सफाई वगरा किया करें क्योंकि सफाई ने जो है वो इमान है और हमारे तोतों को जो है वो यहां पर पिंजरा रखा हुआ है इसकी भी हम सफाई करेंगे भी और इनको जो है दाना पानी डालेंगे कि देखें कांगाय भाई तोते कांगाय वह बैठाई वह पर अंदर बैठाई है तो भाई यह वाला कमरा जो है वह साफ हो चुका है अब बारी आती है इस वाले कमरे की यह जो है ना बहुत ज्यादा गंदर हो रहा है चेक करें अब लोग करना है मुझे भी कमरे के अंदर तो भाई जली जली से जो है वह चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और दोस्तों के ताद चेयर करें फटावट से बाहर का मौसम दिखाओं गाईज आपको कितना जबर्दस मौसम हो रहा है गाईज एक तर्फ से बादल आए में और एक तर्फ से बादल नहीं आए हो सकता है कि आज बारी शोगरा भी हो जाए तो फटाफट से जो है यहां की भी सफाई कर लेते हैं क्यूंकि इस तरफ की रह गई है गाईज यह देखें भई यह जाले चेक करें आप लोग कितने जाले हैं कि अधर की जाले भी फटावर से थाफ कर जोते ही चेक करें कि अधर कर रहा है कि अधर कर रहा है और मैंने जो शोलर लगाया था मैंना इस चेक करें वहीं हमारा सुलर प्रॉपर तरीके से वर्क कर रहा है तो वह यह थी आज की वीडियो उमीद है पसंद आई होगी अगर पसंद आई है तुम चैनल को दुरू सब्क्राइब करें वीडियो को लाइक करें और दोस्तों को अच्छे हैं मिलते हैं कल एक नए व्लोग में अपना बहुत सारा ख्यार लगईगा अल्लाह ने के हुआ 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 है